नमस्कार दोस्तों, NAS lecture series में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने टू पोर्ट नेटवर्क्स की जितनी भी कॉन्सेप्चुअल थ्योरी है वो सारी कंप्लीट कर ली है। इस वीडियो से अब मैं डिफरेंट टाइप के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आपके सामने सोल्व करूंगा, जिससे आपको आइडिया होगा कि एग्जाम में किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसके लिए मैंने ये नेटवर्क लिया है और इस ये जो नेटवर्क है इसको हम टी नेटवर्क कहते हैं। यहाँ पे आपका जो इम्पीडेंस है वो जेड ए है, यहाँ पे जेड बी है, यहाँ जेड सी है। ये आपका फर्स्ट पोर्ट है जहाँ we one voltage है। फर्स्ट पोर्ट से नेटवर्क्स की तरफ जाने वाला करंट I one current है। ये आपका सेकेंड नेटवर्क है, सेकेंड पोर्ट है we to voltage के साथ, और यहाँ से इस नेटवर्क के लिए इनकमिंग जो करंट है वो आई टू करंट है। इतनी सी नॉलेज से आपको जेड पैरामीटर्स को फाइंड आउट करना है। आप हमेशा ध्यान रखें कि अगर टी नेटवर्क दिए जाएं, राइट, या स्टार नेटवर्क भी इसको हम कह सकते हैं, तो उसका जेड पैरामीटर्स निकालना बहुत आसान होता है। यहां से जो I one current है, यहां से जो आई टू करंट है, इस नोड के लिए क्या होगा, ये I one current भी इनकमिंग है और ये आई टू करंट भी इनकमिंग है, लेकिन इस नोड से, इस पॉइंट से जेड सी इंपिडेंस से होते हुए जो रेजिस्टेंस, जो करंट जाएगा वो इन दोनों करंट का सम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो जेड सी इंपिडेंस है इसके थ्रू जो फ्लो होगा करंट यहाँ पे वो होगा आपका I one plus I two. इसके बाद एक आपका जो मैश है वो ये बनेगा, यहाँ पे आप के वी एल अप्लाई करेंगे, और एक मैश है वो आपका ये बनेगा, यहाँ पे भी आप के वी एल अप्लाई करेंगे। के वी एल दोस्तों आप तभी अप्लाई कर सकते हो जब उस लूप में हर एक एलिमेंट के पास आपका वोल्टेज ड्रॉप और वोल्टेज राइज आपको पता हो। यहाँ पे हमारा we one voltage है, पहला ड्रॉप होगा Z A into I one, तो ये बनेगा दोस्तों Z A multiply with I one plus, इसके बाद इस एलिमेंट से होके आऊंगा जेड सी मल्टीप्लाई विद जो करंट है यहाँ पे I one plus I two है, तो ये ड्रॉप होगा दोस्तों Z C multiply with I one plus I two. इसको एक बार सोल्व कर लीजिए, Z C into I one, Z A into I one, ये आपका बन जाएगा Z A plus Z C into I one, और finally Z C into I two, ये आपका पूरा का पूरा जो इक्वेशन है, पहली जो के वी एल लगाया आपने उससे ये इक्वेशन आ गया। अब दोस्तों इसी के साथ अगर मैं जेड पैरामीटर की स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखना चाहूं तो वो कैसी होती है, V one is equal to Z one one I one plus Z one two I two.
यानी V1 I1 I2, V1 I1 I2, I1 का कोफिशिएंट Z11 होगा, इसका मतलब ये जो वैल्यू है आपकी, ये आपकी Z11 है। I2 का कोफिशिएंट Z12 होगा, यानी ये वैल्यू आपकी Z12 है। तो इसका मतलब यहाँ से आप ये पता कर चुके हैं कि जो आपका Z11 है वो होगा ZA plus ZC। अब इनकी वैल्यू कुछ भी आपको दे रखी हो, उस वैल्यूज को यहाँ पुट करके आप आंसर निकाल सकते हो। ये क्वेश्चन मैंने इन जनरल लिया है ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट सिखा सकूं। और जो Z12 है दोस्तों, वो वैल्यू क्या बनी, that is equal to ZC। अब हम इस सेकंड पोर्ट पे KVL अप्लाई करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, V2, ये हमारा पोटेंशियल राइज है, तो यहाँ पे पहला ड्रॉप होगा ZB into I two, ये हमारा ड्रॉप होगा ZB multiply with I two plus, इसके बाद यहाँ से होते हुए इस पाथ को फॉलो करके मैं यहाँ पहुंचूंगा, तो यहाँ पे क्या है ZC, ZC multiply with the current flowing through this ZC, current है आपका I one plus I two. तो दोस्तों I one plus I two मैंने करंट लिया, इसके साथ ZC को मल्टीप्लाई करके ड्रॉप निकाल लिया, तो जो V2 का इक्वेशन है वो क्या बनेगा, ZC into I one, ZC into I one plus ZC into I two, ZB into I two, I two common लेंगे तो ये बन जाएगा ZB plus ZC multiply with I two. इसी के साथ मैं क्या लिखूंगा, जो Z पैरामीटर्स हैं उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखूंगा दूसरी, that is V two is equal to Z two one I one plus Z two two into I two, V two V two I one I one I two I two, right. इसका मतलब ये है कि I one का जो कोफिशिएंट है वो Z21 है और I two का जो कोफिशिएंट है वो आपका Z22 है। तो यहां से बिल्कुल क्लियर हो गया, Z21 आपका क्या होगा, Z21 होगा आपका ZC और Z22 आपका क्या होगा दोस्तों, वो होगा आपका ZB plus ZC। इस तरीके से यहाँ पे आपने पूरे के पूरे Z पैरामीटर्स निकाल लिए हैं। इन Z पैरामीटर्स को आप चाहें तो मैट्रिक्स फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। वो क्या बनेगा, पहले Z11 आएगा, that is ZA plus ZC, फिर आपका Z12 आएगा, ये होगा आपका ZC, फिर Z21 आएगा, ये आपका ZC है, फिर Z22 that is equal to ZB plus ZC। इस तरीके से किसी भी स्टार नेटवर्क का या टी नेटवर्क का Z पैरामीटर आप इस तरीके से निकाल सकते हो, ठीक है।
अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन में यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट पोर्ट है, ये हमारा सेकंड पोर्ट है। यहाँ पे जो नेटवर्क है वो अब की बार स्टार नेटवर्क नहीं पाई नेटवर्क है, राइट। तो जो पाई है कैसे लिखते हैं, पाई को हम ऐसे लिखते हैं, यानी यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। तो इसी तरीके से ये आपका एक रेजिस्टेंस है, ये भी और ये भी, तो ये पाई शेप को रिप्रेजेंट करता है, इसीलिए इसको पाई नेटवर्क कह देते हैं। यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है दोस्तों, उस रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल वैल्यू लिखूं तो मैं उसको एडमिटेंस लिख सकता हूं। तो वाई ए जो है वो वन अपॉन जेड ए है, यानी जो भी रेजिस्टेंस होगा उसकी रेसिप्रोकल वैल्यूज आप ओम इनवर्स में लिख सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे भी एडमिटेंस लिखा, यहाँ पे भी एडमिटेंस लिखा। अब इसके वाई पैरामीटर्स निकालने हैं, तो ध्यान दीजिए ये आपकी एक नोड है, इस नोड में I one आपका इनकमिंग करंट है, तो नोड पे जो पोटेंशियल अवेलेबल होगा वो वी वन पोटेंशियल ही होगा, क्योंकि ये पॉइंट और ये पॉइंट बिल्कुल सेम है, इनके बीच में कोई ड्रॉप नहीं है। तो यानी एक करंट आपका यहाँ चला जाएगा, दूसरा करंट आपका यहाँ चला जाएगा। तो यहाँ इस नोड पे जो पोटेंशियल अवेलेबल है वो वी वन है, और इस नोड पे जो पोटेंशियल अवेलेबल है वो डेफिनेटली आपका वी टू पोटेंशियल है। नोडल एनालिसिस जब आप अप्लाई करते हो तो उस प्रेजेंट नोड की वोल्टेज को आप सबसे ज़्यादा अज्यूम करते हो। तो इसमें क्या होगा, I one आपका इनकमिंग करंट है, ये आपका इनकमिंग करंट है, नोडल एनालिसिस कह लीजिए या के सी एल कह लीजिए। तो एक करंट आपका यहाँ चला जाएगा, वो करंट क्या होगा, V one divided by this resistance. अगर रेजिस्टेंस लोगे तो वी वन डिवीजन में लिखोगे, V one divided by resistance. अगर एडमिटेंस लिखोगे तो वो मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है। तो ये बनेगा दोस्तों Y A multiply V one, ये पहला करंट होगा। यहां से यहां जाने वाला करंट क्या होगा, V one minus V two divided by this resistance. अगर रेजिस्टेंस नहीं एडमिटेंस है तो V one minus V two multiply with Y C, तो ये बन जाएगा आपका V one minus V two multiply with Y C, ये आपका एडमिटेंस है। इसको एक बार आप अच्छे से सोल्व कर लीजिए, जैसे वी वन को एक साइड, we to को, अ, वी, वी वन का कोफिशिएंट निकाल लीजिए, वी टू का कोफिशिएंट निकाल लीजिए। तो यहाँ वी वन और वाई सी है, ये आपका वी वन यहाँ पे भी है, तो ये होगा आपका Y A plus Y C multiply with V one minus, minus कह लीजिए या यहाँ पे प्लस करके ये लिख सकते हो minus Y C multiply with V two. अब हमें पता है कि जो हमारा वाई पैरामीटर है, वाई पैरामीटर की स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, वो होती है दोस्तों I one is equal to Y one one V one plus Y one two V two, यानी I one we one और V two, I one V one और we to. इसका मतलब दोस्तों we one के साथ जो कोफिशिएंट है वो आपका वाई वन वन है, we to के साथ जो कोफिशिएंट है वो आपका वाई वन टू है। तो यहाँ से दो वैल्यू आ चुकी हैं, वाई वन वन आपका मिलेगा Y A plus Y C और दोस्तों जो वाई वन टू है वो आपका मिलेगा माइनस वाई सी। ये दो आंसर आपके आ चुके हैं। अब मैं क्या करूंगा, ये जो सेकेंड नोड है इस पे भी मैं नोडल एनालिसिस या केसीएल अप्लाई करूंगा। इस नोड के लिए आई टू करंट इसके लिए इनकमिंग है, एक करंट यहाँ आउटगोइंग जाएगा और दूसरा करंट अब की बार यहाँ से यहाँ आउटगोइंग जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी नोड है उस पे जितने इनकमिंग करंट होंगे और जो आउटगोइंग करंट होंगे वो दोनों बराबर होने चाहिए। तो आई टू इनकमिंग है तो बाकी आपके आउटगोइंग है। V two divided by this resistance, resistance नहीं है एडमिटेंस है, तो V two multiply with this admittance, तो ये बन जाएगा आपका Y B multiply V two plus, यहां से यहां कितना करंट जाएगा, अगर इस नोड पे आप एनालिसिस करोगे तो V two minus V one divided by resistance, resistance नहीं है तो एडमिटेंस है, तो वो बन जाएगा आपका V two minus V one multiply with this admittance that is Y C. इसको भी आप स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लीजिए। तो पहले we one के कोफिशिएंट लिख लीजिए, ये आपका क्या होगा that is minus Y C V one plus, और ये आपका क्या बनेगा Y B plus Y C multiply with V two. इसी के साथ जो आपका वाई पैरामीटर है उसकी दूसरी स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख लीजिए, वो होता है Y two one V one plus Y two two V two, यानी we one के साथ जो कोफिशिएंट है वो आपका वाई टू वन है, ये कोफिशिएंट आपका वाई टू वन है। We to के साथ जो कोफिशिएंट है वो आपका वाई टू टू है। तो दोस्तों यहाँ से आपके बाकी बचे दोनों पैरामीटर्स आ चुके हैं, वाई टू वन है आपका माइनस वाई सी और जो आपका वाई टू टू है वो होगा आपका Y B plus Y C. तो ये आपके आंसर हैं जो आपको निकालने थे। फाइनली आप वाई मैट्रिक्स भी लिख सकते हो। तो जो वाई मैट्रिक्स है वो आपकी two by two matrix square matrix होती है, क्योंकि ये टू पोर्ट नेटवर्क्स को हम स्टडी करते हैं। तो जो वाई वन वन है वो आपका क्या बनेगा Y A plus Y C, Y one two आपका क्या बनेगा minus Y C, Y two one आपका क्या बनेगा अगेन माइनस वाई सी, और वाई टू टू आपका क्या बनेगा Y B plus Y C, ये आपका फाइनली आंसर होगा। अब दोस्तों बहुत ज़रूरी मैं बात करना चाहूँगा, आपने देखा अगर टी नेटवर्क है या स्टार नेटवर्क है तो उसके जेड पैरामीटर्स निकालना बहुत आसान है। अगर नेटवर्क आपका पाई नेटवर्क है तो उसके वाई पैरामीटर्स निकालना बहुत आसान है। यहाँ हमने केसीएल या नोडल एनालिसिस यूज किया, यहाँ पे हमने केवीएल यूज किया। लेकिन दोस्तों कई बार ये पूछ लिया जाता है कि आपके जो पाई नेटवर्क है उन नेटवर्क्स के अगर आपको जेड पैरामीटर्स निकालने पड़े तो क्या करोगे? तो उस केस में आप क्या करोगे, pi net Z parameter T network के निकालना बहुत आसान है, तो हो सकता है पाई नेटवर्क के जेड पैरामीटर पूछे जाएं तो उस पाई नेटवर्क को आप, अ, स्टार नेटवर्क में कन्वर्ट कर लीजिए। पाई नेटवर्क को हम डेल्टा, अ, नेटवर्क भी कह सकते हैं। तो अगर जेड पैरामीटर आपको चाहिए, पाई नेटवर्क है तो उसको पहले स्टार में कन्वर्ट कर लीजिए, स्टार के बाद सेम प्रोसीजर अप्लाई कर लीजिए। उल्टा भी हो सकता है, टी नेटवर्क आपको दे रखा हो या इसको हम स्टार नेटवर्क भी कह सकते हैं, ये दे रखा हो और आपको वाई पैरामीटर्स पूछ लिए जाएं तो सबसे पहला काम है वाई पैरामीटर पाई नेटवर्क के निकालना बहुत आसान है। तो पहले आप स्टार नेटवर्क को पाई नेटवर्क्स में कन्वर्ट कर लें और उसके बाद आप सिंपल इन स्टेप्स को फॉलो करके उस वैल्यू को निकाल सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, यूनिवर्सिटी एग्जाम में इसी टाइप से फंसा दिया जाता है। कई बार ऐसी पॉसिबिलिटी भी आती है कि यहाँ जो टी नेटवर्क है वो ब्रिज टी नेटवर्क भी बना दिया जाता है, यानी इसके ऊपर एक रेजिस्टेंस और लगा के ब्रिज टी नेटवर्क बन जाता है। तो ब्रिज टी नेटवर्क का जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी कुछ वीडियो पहले मैं अपलोड कर चुका हूं, वो भी आप देख सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में दूसरे डिफरेंट टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for watching this video.